जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयरलैंड वर्सेस अफगानिस्तान के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबला होने वाला है उसकी। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, क्या Playing11 होगा, क्या टीमों में चेंजेस होने वाले हैं, बैटिंग ऑर्डर क्या होगा क्योंकि ओडीआई से चेंज रहता है, पिच कैसी होगी, उस पर कौन से प्लेयर्स चल सकते हैं, मतलब मैच का पूरा लेखा जोखा देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले क्या करने है, वीडियो कर देना जल्दी से लाइक और शेयर, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगी, कुछ important GL rotation, most important final pitch report, वो सब मिलेगा कहां, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो आपको क्या करना है, आप सीधे सीधे टेलीग्राम ऐप पे जाइए, ये टेलीग्राम ऐप है, और वहां पे जाके किसी भी दोस्त साथी यार को मैसेज भेज दीजिए at the rate CricInformer. ये मैसेज जैसे ही भेजेंगे ना, क्लिकेबल रहेगा, डायरेक्ट क्लिक करेंगे टेलीग्राम चैनल पहुंच जाएंगे, ज्वाइन का बटन होगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। नहीं तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन के थ्रू ज्वाइन कीजिए। डिस्क्रिप्शन कहाँ दिखाई देगा, जो वीडियो देख रहे हैं ना उसका टाइटल होता है, टाइटल के नीचे व्यूज होता है, व्यूज के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन, वहाँ पे फर्स्ट लाइन पे लिंक मिलेगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। एक और बात इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग बता दूं, ये मैच ज़्यादा रिस्की रहेगा। क्यों? क्योंकि दोनों ही टीमों में ना अगर बैटिंग देखेंगे ना तो कुछ खास कंसिस्टेंट परफॉर्मर नहीं है। ऐसे केस में कोई भी गेंदबाज ना अच्छा खासा विकेट लेकर जा सकता है दोनों ही टीमों में, ठीक है। वो उतना विकेट टेकर ना भी हो तब भी विकेट लेके जा सकता है। और खासकर अगर टू पेस ट्रैक हुआ जैसे पिछले मैच में था तो फिर मतलब आपके एनालिसिस का कोई ज़्यादा रोल रह नहीं जाएगा, आप सारे गेंदबाजों को कवर भी नहीं कर पाएंगे और वहाँ पे कुछ ऐसे गेंदबाज हैं जो अनएक्सपेक्टेड रूप से ज़्यादा विकेट ले जाएंगे। तो आपको जो ध्यान देना है कि इन्वेस्टमेंट कम रखना है, ग्रैंड लीग पे फोकस कीजिएगा, ठीक है। मैं ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करने वाला। मैच कहाँ पे होने वाला है, शारजाह क्रिकेट स्टेडियम शारजाह में। नॉर्मली अभी ये रिलेट सरफेस का यूज कर रहे थे यूएई के अगेंस्ट, जो पिच थी ना वो बल्लेबाजों के मुफीद था और मूवमेंट था शुरुआती ओवर्स में, ठीक है। लेकिन अभी जो मैच हुआ है अफगानिस्तान और आयरलैंड का, कौन सा ओडीआई वाला, उसमें पिच एकदम ड्रायर साइड पे हो गई थी, मतलब घास दिख ही नहीं रहा था। तो सिंपल सी बात है, या तो बल्लेबाज डोमिनेट करेंगे या तो फिर अगर वो टू पेस्ट हो जाएगा तो टर्न होगा। जैसे अगर आपने देखा होगा तो फर्स्ट मैच में क्या हुआ था, फर्स्ट मैच में अफगानिस्तान आयरलैंड में अफगानिस्तान ने 310 किया था, आयरलैंड ने 275। तब वो उस पर ज्यादा मूवमेंट तो था नहीं, लो बाउंस था, लेकिन बल्लेबाजों के फिर भी मददगार थी, ठीक है। तो ये वाली पिच थी। वही पिच जब दोबारा यूज हुआ तो मैंने आपको ऑडियो भी डाल के बोला था कि कोशिश कीजिएगा जितने अच्छे स्पिनर हो कवर कर लीजिए। अफगानिस्तान ने 236 किया, आयरलैंड 119 बनाई, पेस को 6, स्पिन को 12 विकेट मिला। तो वही पिच रीयूज हुआ तो एकदम भयंकर टर्न था उस पर, ठीक है। और ऑडियो भी मैंने आपको डाला था। उसके अलावा हमने एम गजनफार को प्रीफर भी किया था और उन्होंने काफी अच्छी भी गेंदबाजी किया था, लेकिन अनएक्सपेक्टेड रूप से जब बॉल टर्न करना स्टार्ट हुआ तो गजनफार के जगह उन्होंने खरोटे को लगातार गेंदबाजी दे दिया, तो सारे विकेट उनको मिल गए। तो यही दिक्कत रहती है, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कोई भी अननोन एंटिटी भी अच्छा खासा विकेट ऐसे ट्रैक्स पर लेके जाता है। तो या तो बल्लेबाजों के मुफीद होगा या फिर ज्यादा टर्न होगा, ठीक है। दोनों के लिए अभी रेडी रहिएगा। बाकी फाइनल Pitch Report हम आपको बता देंगे। ऐसा एनालिसिस होगा कि आप पिच के हिसाब से आराम से चेंजेस कर सकते हैं। अगर यूएई के खिलाफ वाला सीरीज देखें ना टी ट्वेंटी में, तो वो बैटिंग फ्रेंडली था, पेसर्स को ज्यादा मदद था। फिर लास्ट मैच उसी ट्रैक पे हुआ, थोड़ा टू पेस हो गया था, लेकिन वो रिलेट सरफेस था, वो सरफेस अच्छा खेल रहा था। अभी वाला जो सरफेस है वो लग रहा है ऐसा कि जानबूझ के स्लो थोड़ा और ड्रायर साइड पे बनवाया गया है अफगानिस्तान के द्वारा, ठीक है। बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड की, तो आयरलैंड ने सात जीते हैं, अफगानिस्तान ने सोलह, और अफगानिस्तान फेवरेट्स रहती है टी ट्वेंटी में, क्लियर फेवरेट्स रहती है, ठीक है। बात कर लेते हैं आयरलैंड टीम के preview की, तो कुछ खास इनकी टीम दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन इतना है मादा कि ये कभी भी सामने अफगानिस्तान को मात दे दें। खासकर अभी की जो अफगानिस्तान है ना, उसकी बैटिंग थोड़ी कमजोर दिखाई दे रही है। कैसे दिखाई दे रही है वो हम देखेंगे। बात करते हैं इनके प्रोबेबल इलेवन की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, तो ये आपको इनका प्रोबेबल इलेवन दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पे। मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करते हैं तो देखिए बैटिंग ऑर्डर में क्या चेंजेज होता है। पहले एल टकर आ जाते हैं वन डाउन, उसके अलावा कैम्फर टू डाउन हो सकते हैं, नहीं तो टेक्टर ऊपर चले जाएंगे, कैम्फर नीचे चले जाते हैं, ये भी रहता है। और उसके अलावा डिलेनी मार्क अडायर में भी थोड़ा सा बैटिंग पोजीशन चेंज होता है। मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करें, Joshua Little, Craig Young, Barry McCarthy, Mark Adair और गैरेट डिलेनी, ये पांच करते हैं। जरूरत पड़ी तो डॉकरेल भी हैं, कैम्फर भी हैं, जो बॉलिंग कर सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर पिच स्लो रहा ना तो मोस्ट प्रॉब्ली ये यंग के जगह किसको लाएंगे, किसी एक्स्ट्रा स्पिनर को लाएंगे, ठीक है। बेन वाइट हैं शायद स्क्वाड में, वो आते हुए दिखाई देंगे। डेथ की बात करें तो अगर ये कॉम्बिनेशन खेलता है तो अडायर और मैकर्थी के ज्यादा चांसेज रहते हैं। जोशुआ लिटिल को डेथ में ज्यादा यूज करती नहीं है टीम। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं पॉल स्टर्लिंग। फॉर्म इनका बहुत ही खराब चल रहा है, पिछले मैच में जरूर पचास बना दिया था, थोड़ा वापसी के संकेत दिए थे, लेकिन इस समय स्ट्रगल ज्यादा कर रहे हैं। तो अनटिल अनलेस ये बैटिंग ट्रैक ना होना, स्टर्लिंग को छोड़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आजकल ये बॉलिंग करते नहीं है और मोस्ट ऑफ द टाइम पंद्रह बीस जाते जाते ये विकेट फेंक देते हैं। तो बैटिंग ट्रैक है तभी स्टर्लिंग को लीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा। फिर आते हैं एंडी बालबिर्नी, इनका तो भाई भयंकर स्ट्रगल चल रहा है। मुजीब के अगेंस्ट ना बहुत तगड़ा स्ट्रगल करते हैं और सबसे बड़ी बात राशिद के अगेंस्ट भी स्ट्रगल है, लेकिन राशिद को शुरुआत में टीम जनरली लाती नहीं है, मुजीब को जरूर लाया जाएगा पावर प्ले में। और एक और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये टी ट्वेंटी में कंसिस्टेंट भी नहीं रहते, आराम से छोड़ सकते हैं, कभी कभार ज्यादा रन बनाते हैं। एल टकर ये भी बहुत ही इनकंसिस्टेंट प्लेयर हैं, कभी कभार ही ज़्यादा अच्छा चलते हैं, वही है कीपिंग बैकअप और थोड़ा बहुत बीस पच्चीस रन बना सकते हैं, तो डिसेंट टाइप हो जाते हैं कीपिंग बैकअप के कारण बस, नहीं तो कंसिस्टेंट उतना रहते नहीं है, उतने अच्छे पिक नहीं होंगे, लेकिन फिर भी रिस्क टेकर रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि कभी कभार कीपिंग से भी अच्छा पॉइंट दे देंगे और कुछ रन बना देते हैं। फिर आते हैं कर्टिस कैम्फर, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज, बॉलिंग भी कर सकते हैं, हालांकि कितना बॉलिंग मिलेगा पता नहीं। अगर ड्रायर साइड पर ट्रैक है ना तो आप इनको छोड़ने का भी रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि फिर राशिद वासिद के अगेंस्ट इनका स्ट्रगल रहेगा और उसके बाद जब बॉलिंग अगर नहीं मिलेगा ना तो बहुत ज़्यादा कुछ पॉइंट नहीं दे पाएंगे। लेकिन जनरली एक दो ओवर बॉलिंग मिल जाता है और उसमें विकेट मिल गया ना तो ये रन बनाते हैं, पच्चीस तीस तो जरूर बनाते हैं। पिच अगर अच्छा है बैटिंग फ्रेंडली तो बॉलिंग भी मिल सकता है, क्योंकि उस केस में किसी की पिटाई हुआ तो ओवर इनके पास जाते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल ठीक ठाक पिक रहते हैं, लेकिन अगर स्लोअर साइड पे ट्रैक है, टू पेस्ड है, तो आप इनको छोड़ सकते हैं, ठीक। फिर आते हैं हैरी टेक्टर, जो कि बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाज हैं, तगड़े हिटर हैं और जरूरत पड़ी तो बॉलिंग भी कर सकते हैं अगर टर्न हुआ तो, जैसे वनडे वाले में हुआ था, second one sorry third one day में हुआ था। ओवरऑल टीम के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज फॉर्म के हिसाब से, तो टीम में आप आराम से कवर कीजिए अनटिल अनलेस एकदम स्लो ट्रैक ना हो। लेकिन स्लो ट्रैक पे क्या होता है कि इनको बॉलिंग मिल जाती है, तो इसलिए सब कंपनसेट हो जाता है, इसलिए टीम में जरूर रखिए। जॉर्ज डॉकरेल बॉलिंग आजकल ज्यादा इनको मिलती नहीं है, बस अगर बॉलिंग मिल जाए तभी ये ज्यादा पॉइंट देते हैं, नहीं तो बैटिंग में कई बार इनके फ्लॉप होने के चांसेस रहते हैं। हाँ, बीच में थोड़ा फॉर्म अच्छा चल रहा था, लेकिन फिलहाल उतना ज़्यादा अच्छा फॉर्म नहीं है, और अगर बॉलिंग बहुत अच्छा नहीं रहता ना तो स्ट्रगल करने के चांसेस ज़्यादा है। हेड टू हेड काफ़ी अच्छा है खासकर बैटिंग से, लेकिन बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे अनटिल अनलेस बॉलिंग ना मिल जाए। मार्क अडेयर विकेट टेकर हैं, विकेट इनको मिलता ही मिलता है, एक या दो विकेट विकेट मिल जाएगा, कुछ रन भी बना देते हैं, हिटिंग अच्छा करते हैं, तो अच्छे पिक रहेंगे, ठीक है। फिर आते हैं गैरेट डिलेनी, ये भी गेंदबाजी करेंगे ठीक ठाक, खासकर टी ट्वेंटी में टीम के मेन स्पिनर रहे और उसके अलावा ये हिटिंग भी कर लेते हैं, कंसिस्टेंट ये भी नहीं रहे, लेकिन यहाँ पे टर्न है। ड्रायर साइड पे अगर ट्रैक है तो डिलेनी को ले लीजिएगा, ड्रायर साइड पे नहीं है मतलब आता है ज्यादा टर्न नहीं है तो छोड़ दीजिएगा, फिर इनका उतना इंपैक्ट नहीं रहेगा। बैरी मैकर्थी विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, खासकर अगर फर्स्ट बॉलिंग है तो, क्योंकि वहां पे डेथ करेंगे, डेथ करेंगे तो विकेट मिलने के चांसेस अच्छे खासे रहेंगे। सेकंड बॉलिंग में हो सकता है कि उतना स्कोर ही ना हो आयरलैंड का कि ये डेथ तक मुकाबला जाए, तो फिर ज्यादा इनको बॉलिंग मिलेगा नहीं, सॉरी विकेट नहीं मिलेगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि बैटिंग से ये बैकअप देते हैं लेकिन उतना भी कंसिस्टेंट नहीं है, तो फर्स्ट बॉलिंग में बैरी मैकर्थी अच्छे पिक ऐसे छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं क्रेग यंग, पेस और बाउंस के लिए जाने जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ज्यादा पेस नहीं है तो इनको आराम से टीमें खेल सकती हैं, तो थोड़ा सा एवरेज पिक ही यंग रहेंगे। नॉर्मली एक या दो विकेट मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे पेस एंड बाउंस उतना रहेगा नहीं, तो यंग के विकेट लेने के चांसेस थोड़े से कम रहेंगे, ये ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, जोशुआ लिटिल स्विंग गेंदबाजी के लिए ज्यादा जाने जाते हैं, लाइन लेंथ अच्छा रहता है, लेकिन हालिया दिनों में इनका इंटरनेशनल क्रिकेट में अगर फॉर्म देखेंगे ना तो बहुत अच्छा नहीं रहा है। ये बहुत अच्छा तभी परफॉर्म करते हैं जब मूवमेंट रहता है, लेकिन उधर भी बल्लेबाजों का स्किल सेट उतना ज्यादा नहीं है और ये थोड़ा स्किल वाले गेंदबाज हैं, तो आप टीम में रख सकते हैं। हाँ, मूवमेंट नहीं है तो थोड़ा सा अगर आप छोड़ने का रिस्क लेना चाहें तो ले सकते हैं, हो सकता है एक आध विकेट ही मिले, बहुत ज्यादा विकेट इनको ना मिले, तो डिसेंट टाइप के ऑप्शन रहेंगे, ना ज्यादा अच्छे ना ज्यादा खराब, ठीक है। मूवमेंट अगर आता है तभी ये ज्यादा अच्छे पिक होते हैं, क्योंकि डेथ में आज जब से इनको बॉलिंग नहीं मिल रहा है आयरलैंड टीम से ना, टी ट्वेंटी में इनके विकेट लेने की क्षमता थोड़ी कम हुई है, ये ध्यान दीजिएगा। नीचे चलते हैं, और कोई मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेगा। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं अफगानिस्तान टीम के preview की। तो अफगानिस्तान की टीम टैलेंटेड टीम है और कई बल्लेबाज ऐसे हैं जो थोड़ा लंबे लंबे हाथ दिखा देते हैं, और ये टीम थोड़ा फेवरेट से स्टार्ट करेगी, खासकर ऐसे कंडीशन में, क्योंकि इनके पास तीन वर्ल्ड क्लास स्पिनर हैं। टीम न्यूज की बात करें, राशिद और मुजीब दोनों अवेलेबल हैं और खेलेंगे भी। प्रोबेबल इलेवन की बात करते हैं एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, तो ये इनका प्रोबेबल इलेवन दिखाई देने वाला है। अब यहाँ पे आता है कौन कितने ओवर करेंगे, वो बड़ा रिस्की है, ठीक है। तो देख लेते हैं, पहले तो बॉलिंग ऑप्शन कितने हैं। बॉलिंग ऑप्शन इनके पास जो है ना पांच इधर हैं, मोहम्मद नबी और उमर जाई, सात हैं, ठीक है। और उसमें एक गेंदबाज ऐसा है जिसको टी ट्वेंटी में राशिद खान के कैप्टनसी में ना थोड़ा कम बॉलिंग मिलता है, खासकर लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट ही बॉलिंग मिलता है। लेकिन इन्होंने दिखाया कि भाई स्लो ट्रैक रहेगा तो आप लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट भी देंगे तो उससे कुछ नहीं होने वाला। और राशिद खान जब से नहीं है ना, नबी ने अच्छा खासा बॉलिंग किया और काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी किया हुआ है। तो अब देखना है राशिद खान नबी को कितना बॉलिंग देते हैं, कितना प्रीफर करते हैं, क्योंकि सामने वाले टीम में लेफ्ट हैंडर्स नहीं है, तो वो देखने वाली बात रहेगी। तो देखिए मुजीब, फैजल हक, नवीनुल हक, राशिद खान, ये चार इनके मेन बॉलर हैं, प्लस उमर जाई, पांच मेन बॉलर हैं। और छठे सातवें बॉलिंग ऑप्शन इनके खरोटे और मोहम्मद नबी। स्लो ट्रैक होगा तो ऐसा हो सकता है पेसर्स के ओवर ये कम कर दें, खरोटे और मोहम्मद नबी ज्यादा कर जाएं, तो यही इस मैच का सबसे बड़ा रिस्क है, तो ये ध्यान दीजिएगा। खरोटे ने भी पिछले मैच में चार विकेट लिया था, लेकिन उसमें टोटली जो पिच का है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस था, वहां पे गजनफार भी अच्छा खासा कर ओवर करते तो उनको भी विकेट मिलता, ठीक है। तो ये बात ध्यान देनी है। डेथ की बात करें तो डेथ इनके तरफ से मोस्टली इस कॉम्बिनेशन में नवीन उल हक करते हैं, उमर जाई करते हैं, लेकिन राशिद खान भी कभी कभी अपने आप को डेथ में लेके आते हैं। सदीक अटल और एम इसाक, इनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा डोमेस्टिक क्रिकेट में नहीं है, लेकिन शायद खेलेंगे। और इन दोनों से ना बैटिंग थोड़ी कमजोर हुई है। पिछले जो सीरीज था उसमें कम से कम करीम जनत और गुलबदीन नाइब खेल रहे थे, लेकिन नाइब को एक ही सीरीज से इन्होंने हटा दिया, इंडिया के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा किया था। तो पता नहीं क्या इनका कॉन्सेप्ट है। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। रहमानुल्लाह गुरबाज कीपिंग भी करेंगे और आयरलैंड के अगेंस्ट हमेशा अच्छा खेलते हैं, तगड़े हिटर हैं और बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं है, तो शुरुआत में इनको स्ट्रगल होगा नहीं, पावर प्ले के बाद विकेट भले फेंक दें, भरोसेमंद नहीं है, लेकिन कीपर में सबसे सेफ पिक यही है, तो इन्हीं के साथ जाइए आप। फिर आते हैं इब्राहिम जडरान, ये बिना रिस्क लिए एक साइड से एंकर करते रहते हैं और ये इवन स्लो ट्रैक्स पे भी अच्छा खेल लेते हैं, बढ़िया पिक होंगे, आप आराम से कवर कर सकते हैं इनको। सैदी कटल कुछ खास रिकॉर्ड नहीं रहा इवन डोमेस्टिक क्रिकेट में भी, क्यों टीम में आए हैं पता नहीं, आराम से छोड़ सकते हैं। अजमतुल्लाह उमर जाई हिटर भी अच्छे हैं, विकेट टेकर भी हैं, कटर्स का भी इस्तेमाल कर लेते हैं। सीम मूवमेंट ये सब मैं हटा दे रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा मूवमेंट मिला नहीं है, लेकिन मस्ट have pick होंगे, अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन भी होंगे क्योंकि टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं। फिर आते हैं मोहम्मद नबी, बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है, चाहे बल्ले से देखें चाहे गेंदबाजी से, इवन स्लो ट्रैक पे भी अड़तालीस बना दिया था, पांच विकेट भी लेके गए। अब देखना है टी ट्वेंटी में क्या इनका रोल रहता है, क्योंकि कई बार टी ट्वेंटी में जब लेफ्ट हैंडर्स नहीं रहते ना तो राशिद इनको ओवर नहीं देते। अब देखना है राशिद का क्या अप्रोच रहता है, क्योंकि वनडे में तो इन्होंने दिखा दिया भाई मैं ही आपका सबसे बेस्ट गेंदबाज हूं अगर आप नहीं हैं तो। तो काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, टीम में जरूर रखिए। हाँ, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। फिर आते हैं मोहम्मद इसाक, अच्छे हिटर हैं, शॉर्ट शॉट्स हैं इनके पास, हालांकि डोमेस्टिक में ज़्यादा सफल नहीं है, छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं राशिद खान, वर्ल्ड के one of the top spinner, बस ये है कई महीनों बाद आ रहे हैं तो कैसा परफॉर्म करेंगे पता नहीं, लेकिन टीम में भी रखना है, आप कैप्टनसी ऑप्शन भी रख सकते हैं आराम से। हिटिंग भी कर लेते हैं, विकेट टेकर है, अट्ठारह मुकाबलों में सैंतीस विकेट, वेन्यू पे ग्यारह मुकाबलों में उन्नीस विकेट। एन खरोटे अभी पहला डोमेस्टिक मैच जो सॉरी इंटरनेशनल खेला उसमें तीस पे चार ले गए थे और उसमें पिच का ज़्यादा योगदान था, लेकिन यहाँ पे इनके पास भर भर के स्पिनर हैं तो कितना बॉलिंग मिलेगा वो बता पाना मुश्किल है। तो मेरे हिसाब से ना बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। हाँ, अगर मतलब लाइन लेंथ वाइन लेंथ इनका अच्छा रहता है। अगर पिच जो है स्लोअर साइड पे है तो एक आध जीएल में एज ए ट्रम का ट्राई कर लीजिएगा, क्योंकि ओवर्स अगर मिला ना तो एक या दो विकेट आराम से लेके जाएंगे, ठीक है। मुजीबुर रहमान बहुत अच्छा गेंदबाजी करते हैं, बस यही है कि फिर से ये <laughs> काफ़ी दिनों बाद आ रहे हैं तो उस हिसाब से लय में रहेंगे कि नहीं, लेकिन अब इस जो अफगान आयरलैंड की टीम है ना, भयंकर स्ट्रगल करती है इनके अगेंस्ट, खासकर यहाँ पे टर्न होने की संभावना है, ड्रायर साइड पे ट्रैक रहेगा तो आप इनको कवर कीजिए, कैरम बॉल सैरम बॉल सब करेंगे, बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करते हैं, तो ये आपके लिए बढ़िया पिक होंगे। फिर आते हैं फैजल हक फारूकी, जो कि ठीक ठाक गेंदबाज हैं, यहाँ मूवमेंट नहीं होगा तो हो सकता है उतने इफेक्टिव ना हो, लेकिन फिर भी ये टैलेंटेड गेंदबाज हैं और शुरुआती ओवर्स में ना विकेट मिलने के चांसेस है, क्योंकि टॉप थ्री का फॉर्म इनका बहुत अच्छा नहीं है, तो ये मोस्ट ऑफ द टाइम एक या दो विकेट लेके जाएंगे, अच्छे पिक होंगे। फिर आते हैं नवीन उल हक, स्लोअर साइड पे ट्रैक है तो विकेट लेने के चांसेस इनके हमेशा रहेंगे, कटर्स का इस्तेमाल करते हैं, चेंज ऑफ पेस का इस्तेमाल करते हैं और वही इस पिच पे चाहिए, तो बढ़िया पिक होंगे। फर्स्ट इनिंग में तो बिना सोचे समझे ले लेना है, डेथ भी करेंगे, सेकंड बॉलिंग में भी आप आराम से कवर कर सकते हैं, टू हेड वेन्यू दोनों ही अच्छा है, नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, मैचअप्स की बात कर लें। गुरबाज की अगर बात करें तो मार्क अडैर के अडेर के अगेंस्ट थोड़ा सा रिस्क है, थोड़ा मूवमेंट होता है तो स्ट्रगल करते हैं। बैरी मैकर्थी के अगेंस्ट भी दो बार आउट हो चुके हैं। इब्राहिम जडरान स्ट्रगल किसी के अगेंस्ट नहीं दिखेगा। मोहम्मद नबी स्टर्लिंग ने परेशान किया, वो बॉलिंग नहीं करते। यंग के अगेंस्ट दो बार आउट हो चुके हैं। लिटिल के अगेंस्ट भी टी ट्वेंटी I में दो बार आउट है। उमर जाई की बात करें, दो बार जोशुआ लिटिल ने आउट किया इनको, बेसिकली डेथ में आके आउट किया होगा। पॉल स्टर्लिंग राशिद खान के अगेंस्ट इनका स्ट्रगल है और हो सकता है राशिद खान को पहले इंट्रोड्यूस इनके लिए कर दिया जाए, ठीक है। एंडी बालबिर्नी, राशिद खान और फैजल हक फारूकी और मुजीब, मुजीब वाला स्ट्रगल देखिएगा, सात बार टी ट्वेंटी में, सॉरी सात बार ओडीआई में अस्सी रन बनाने में, टी ट्वेंटी में चार बार, ग्यारह बार आउट कर चुके हैं। इवन फैजल भी परेशान करते हैं, राशिद के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड खराब है। टेक्टर कोई ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। जॉर्ज डॉकरेल कईयों के अगेंस्ट स्ट्रगल कर रहे हैं, राशिद, नबी और फरीद मलिक। आगे चलते हैं, कर्टिस कैम्फर राशिद खान और फैजल के अगेंस्ट थोड़ा रिकॉर्ड इनका खराब है। डिलेनी राशिद खान इनको परेशान करते हैं, हर बॉल हिट करने जाते हैं डिलेनी, तो राशिद खान के अगेंस्ट अगर आप ऐसे जाएंगे तो विकेट तो गिरेगा ही। तो ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छी।
दोस्तों Dream11 team की बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट कम ही रखिएगा। विकेट कीपर में गुरबाज सबसे अच्छे पिक हैं। टकर कभी कभार ही चलते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, तो एक आध जी एल में खासकर थोड़ा बल्लेबाजों का अच्छे ट्रैक है तब। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं, हैरी टेक्टर और इब्राहिम जदरान अच्छे पिक होंगे। स्टर्लिंग पे रिस्क ले सकते हैं, बस वही है फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। ऑलराउंडर्स में चलते हैं, कैम्फर, उमर जाई, नबी, अडैर और डिलेनी, इन सब के साथ मैं जा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे टर्न होने की संभावना है, इसलिए डिलेनी को मैंने लिया। अगर टर्न नहीं होगा तो छोड़ दूंगा आराम से। कैम्फर थोड़ा सा स्लो ट्रैक पे ना हो सकता है इनको बॉलिंग ना मिले, उस केस में आप छोड़ सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में राशिद खान मस्ट पिक होंगे। जोशुआ लिटिल डिसेंट टाइप के ऑप्शन होंगे, एक आध विकेट लेकर जाते हुए दिखाई देंगे। मूवमेंट नहीं रहता तो बहुत ज़्यादा नहीं लेते हैं, आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। मुजीब बढ़िया पिक रहते हैं आयरलैंड के अगेंस्ट, खासकर ऐसे ट्रैक पे। फैजल हक फारूकी अच्छे पिक होंगे, एक या दो विकेट मिलेगा। यंग थोड़ा सा इधर बाउंस की कमी है तो विकेट मिलने के चांसेस, ज़्यादा विकेट मिलने के चांसेस कम है, तो इसीलिए मैंने नहीं लिया है। नवीन उल हक ऐसे ट्रैक्स पे इफेक्टिव हो सकते हैं, हेड टू हेड वेन्यू देखेंगे ना अच्छा दिखाई देगा। नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है, लेकिन बैरी मैकर्थी फर्स्ट बॉलिंग में काफ़ी अच्छे पिक होंगे। तो दोस्तों ये थी मेरी टीम जिसके साथ मैं जा सकता हूँ। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो उमर जाई को मैंने कैप्टन किया, राशिद को वीसी, गुरबाज अगर बैटिंग ट्रैक है तो रिस्क ले सकते हैं कैप्टन बनाने पे, और मार्क अडेयर अगर फर्स्ट बॉलिंग है तो उनको भी कैप्टन कर सकते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। नीचे पिन कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उससे भी जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।